हेलो, गुड इवनिंग सभी को नमस्कार, हर हर महादेव। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है भारत के ऊपर, उसके भौतिक स्वरूप के ऊपर, कौन सा राज्य जो है कर्क रेखा में कितने राज्य आते हैं, कर्क रेखा जो है सो कहाँ स्थित है, कौन सा तटरेखा हमारा है। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोग लेकर चलेंगे। ये ट्वेंटी क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं, खास करके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। तो आप सभी लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और सभी क्वेश्चन को हम लोग क्लियर कर लेते हैं। इसमें चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, भारत में कितने राज्य समुद्र तटरेखा में है? तो भारत में सात, आठ, नौ या दस राज्य जो है तटरेखा में है। तो ये जो इसका सही आंसर है वो है हमारा नौ राज्य जो है भारत में तटरेखा में है। वर्तमान में भारत में नौ राज्य और पाँच केंद्र शासित प्रदेश जो हैं उसकी सीमाएं समुद्र तटरेखा से लगी हुई हैं। जो राज्य हैं वो हैं गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें आते हैं पुदुचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन एवं दीव की सीमाएं जो है सो समुद्र से लगती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? भारत में से भारत की सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की जो है सो लगती है? आंध्र प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु या केरल? तो इसका जो हमारा आंसर है वो है गुजरात। अरब सागर गुजरात राज्य को इसकी व्यापक तटरेखा देता है, जिसकी लंबाई कहा जाए तो बारह सौ चौदह किलोमीटर है, जो कि देश का कुल भूमि का लगभग तेईस प्रतिशत है। यह सबसे लंबा भूमि का किनारे वाला राज्य है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? इसमें पूछ रहा है कि किससे होकर जो है सो कर्क रेखा नहीं गुजरती है, वो कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, झारखंड। तो जो हमारा इसका आंसर है वो है उत्तर प्रदेश। भारत में कर्क रेखा कैंसर लाइन आठ राज्यों से जो है सो गुजरता है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम। इन राज्यों से होकर जो है सो कर्क रेखा भारत में गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? कौन सी अक्षांश रेखा है जो भारत के बीचों बीच होकर गुजरती है? कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा या आर्कटिक रेखा? तो इसका जो हमारा सही आंसर है वो है कर्क रेखा। भारत में कर्क रेखा जो है आठ राज्यों से गुजरती है। वो अभी तुरंत हम बताएं आपको कौन कौन: गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कर्क रेखा भारत में कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पाँच, छः, सात, आठ। तो हमारा जो सही आंसर है वो है आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? इसमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सा राज्य है जिससे कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ओडिशा, गुजरात, राजस्थान या पश्चिम बंगाल। तो इसका देखिए जो सही आंसर है वो है ओडिशा। इस राज्य से होकर जो है सो हमारा कर्क रेखा भारत में नहीं गुजरता है। आठ राज्यों से होकर ये जो है सो कर्क रेखा भारत से गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का वह राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है कौन सा है? ये जेपीएससी 2011 में ये क्वेश्चन को पूछा गया था। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार या झारखंड। तो इसका जो सही आंसर है वो है झारखंड। और इसके अलावा भी आठ रा-, सात राज्यों से होकर कर्क रेखा जो है सो भारत में गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक, दक्षिणी साउथ पॉइंट कौन सा है? Indira point, Calimere point, Indira Col या नोरिमन पॉइंट। तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है इंदिरा पॉइंट। भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है जो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। इस ग्राम का नाम इंदिरा पॉइंट भारत की भूतपूर्व महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के ऊपर रखा गया था। इससे पहले इसका जो नाम था वो नाम था लाही, लाहीचिंग, पैगमिलियन पॉइंट और पार्सन पॉइंट। लेकिन 21 फरवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका नाम बदलकर जो है सो इंदिरा पॉइंट रख दिया गया था। क्लियर है। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल कौन सा है? Cape Comorin, Point Calimere, Indira point या पोर्ट ब्लेयर। तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट किस भूतपूर्व महिला प्रधानमंत्री के ऊपर नाम रखा गया है? तो इंदिरा गांधी के ऊपर इसका नाम रखा गया है। इससे पहले क्या नाम था इसका? तो लाहीचिंग, पेमिलियन पॉइंट और पार्सन पॉइंट। कब इसका नाम परिवर्तन किया गया? 21 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका नाम परिवर्तन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंदिरा पॉइंट का अन्य नेम और कौन सा है? क्या इसका नाम पार्सन पॉइंट है, लाहीचिंग पॉइंट है, पैगमिलियन पॉइंट है या इनमें से सभी है? तो ये जो है सो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। क्लियर है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के निकटतम स्थित है? Cape Comorin, Rameswaram, Indira point, Indira Col. तो इसमें से जो सही आंसर है हमारा वो है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट जो है सो वो भूमध्य रेखा के निकटतम स्थित है। आगे है, भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तर भाग कौन सा है? Indira point, Parson point, Pygmalion point या इंदिरा कॉल। तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है इंदिरा कॉल। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल है जो जम्मू कश्मीर के राज्य में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ है? इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु, केरल, लक्षद्वीप या अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इसका जो सही आंसर है वो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट जो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। इसका पहले का नाम हमने पहले ही बताया आपको, क्या नाम था? पिग्मिलियन पॉइंट या लाहे सिंह। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? पाक जल संधि, पंबन चैनल, दस डिग्री चैनल या नौ डिग्री चैनल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है हमारा पंबन चैनल। पंबन प्रकाश स्तंभ भारत की तमिलनाडु राज्य के रामेश्वरम द्वीप पर स्थित दो प्रकाश स्तंभों में से एक है। सरकारी स्रोतों से यह पंबन चैनल पश्चिमी बिंदु प्रकाश स्तंभ भी कहलाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आदम का पुल एडम्स ब्रिज निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य में स्थित है? भारत एवं पाकिस्तान, भारत बांग्लादेश, भारत एवं श्रीलंका या भारत एवं म्यांमार। तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है भारत एवं श्रीलंका। तमिलनाडु भारत के दक्षिण पूर्वी तट के किनारे रामेश्वरम द्वीप और श्रीलंका के उत्तर पश्चिम तट पर मन्नार द्वीप के मध्य चूना पत्थर से बनी एक श्रृंखला है। भौगोलिक प्रमाणों से यह पता चलता है कि किसी समय यह सेतु भारत एवं श्रीलंका को भूमध्य रेखा से आपस में जोड़ा जाता है, जोड़ता था। हिंदू पुराणों की मान्यता के अनुसार इस सेतु का निर्माण जो है, पुराने समय में हिंदू मान्यता के अनुसार इस सेतु का निर्माण अयोध्या के राजा राम ने, श्री राम की सेना ने, जो वानर थे उनका जो है सो वर्णन जो है सो रामायण में मिलता है, उनके द्वारा ही जो है क्या किया गया है, इसका निर्माण किया गया है। इसका एक और नाम है जिसे राम सेतु कहते हैं, इसको राम सेतु भी कहते हैं। क्लियर है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अंश जल मार्ग द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? अंडमान और निकोबार, निकोबार द्वीप, निकोबार और सुमित्रा, मालदीव एवं लक्षद्वीप, सुमित्रा एवं जावा। तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है अंडमान और निकोबार। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डंक पास किसके बीच स्थित है? एसएससी 2003 में यह पूछा गया था, डंक पास किसके बीच में स्थित है? उत्तरी अंडमान एवं मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान एवं मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान, नि-, कार निकोबार एवं छोटा निकोबार। तो इसका जो हमारा सही आंसर है वो है दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान। डंकल जल संधि भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में रटलैंड द्वीप को छोटे अंडमान द्वीप समूह से अलग करने वाली जलसंधि है। यह लगभग 48 किलोमीटर चौड़ी और पश्चिम में बंगाल की खाड़ी को पूर्व में अंडमान सागर से जोड़ती है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दीव एक द्वीप है। एसएससी 2011 में क्वेश्चन किया गया था। ये द्वीप जो है एक द्वीप है, दमन के नीट, दमन के तट पर, गोवा के तट पर, गुजरात के तट पर, महाराष्ट्र के तट पर, ये किस तट पर जो है सो स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है हमारा वो है गुजरात के तट पर। दीव अपने खूबसूरती से चर्चाओं और नेचुरल ब्यूटी के लिए जो है सो दुनिया भर में पॉपुलर है। अरब सागर में एक द्वीप के रूप में यह बसा हुआ टूरिस्ट प्लेस है जो गुजरात के छोर पर स्थित है। आगे चलते हैं, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा कौन सी है? बिहार एसएससी 2011 में यह पूछा गया था। रेड क्लिफ रेखा, मैकमोहन रेखा, डुरंडा रेखा या स्टेट फोर्ट रेखा। तो जो इसका सही आंसर है हमारा वो है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा पूर्वी हिमाचल क्षेत्र के चीन अधिकृत एवं भारत अधिकृत क्षेत्रों के बीच सीमा चिन्हित करती है, जिसे 1937 में सर्वे ऑफ India के एक मानचित्र में मैकमोहन रेखा को आधिकारिक भारतीय सीमा रेखा के रूप में पर इसे जो है सो दिखाया गया था। क्लियर है यहाँ पर ये हमने जो है 20 क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर किया है। भारत की ये एक भौगोलिक जो है सो स्थिति को हम लोग समझे हैं। ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो, जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरीके के क्वेश्चन जो है सो आपको हमेशा मिलते रहे। और आप खूब जो है सो पढ़ाई में मन लगाइए, एग्जाम की तैयारी को खूब कीजिए, क्वेश्चन का रट्टा मारिए। इस तरीके से जब आप तैयारी करेंगे तब जो है सो आपका तैयारी सफल होगा और आपके एग्जाम में अच्छे नंबर मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।